ध्यान दीजिएगा दोस्तों, अगर समय पर टाइम्स नाउ की mahila patrakar तेजश्री अपना हाथ नहीं हटाती ना, तो पक्का आज Brij Bhushan की बदतमीजी से पत्रकार का हाथ टूट जाता। पत्रकार का हाथ आज के बाद माइक उठाने के काबिल ही नहीं बचता। इतना गुस्सा, इतनी ज्यादा गर्मी, इतने तेवर, इतनी अभद्रता, इतना जाहिलपना की मर्यादा और बात करने का सहूर सब कुछ ताक पर रख दिया है।
इस्तीफा किस बात की मांग रहे हैं आप?
छह आपके खिलाफ।
तेजश्री Brij Bhushan से कह रही थी कि आपके खिलाफ चार्जशीट दाखिल हो चुकी है। पुलिस ने कहा है कि आप सजा के अधिकारी हैं, आप इस्तीफा देंगे क्या? Brij Bhushan शरण सिंह ने कहा चल हट।
आपके खिलाफ।
रिपोर्टर ने माइक Brij Bhushan शरण सिंह की गाड़ी में लगाया, जैसे कि आमतौर पर रिपोर्टर्स करते हैं, लेकिन Brij Bhushan ने ऐसे दरवाजा बंद किया कि रिपोर्टर का माइक टूटकर नीचे गिर गया। यही वो Brij Bhushan शरण सिंह है दोस्तों जो नार्को टेस्ट कराने के लिए तैयार थे, बड़ी-बड़ी डींगे मारते थे, लेकिन पुलिस की चार्जशीट दाखिल करते ही ऐसी हरकतें करने लगे हैं। अच्छा हुआ कि आज अटल बिहारी वाजपेयी जी दुनिया में नहीं है, अच्छा हुआ कि आज सुषमा स्वराज जी हमारे बीच में नहीं है, वरना नरेंद्र मोदी जी के इस सांसद को देखकर, उसका व्यवहार देखकर, उसकी भाषा सुनकर शर्म के मारे बेचारे मर जाते। इस आदमी के खिलाफ सात महिला पहलवानों ने यौन शोषण के आरोप लगाए थे। एक नाबालिग के पिता ने मारे डर के अपने बयान तक बदल दिए। बाकी छह अब भी अपनी बात पर कायम हैं। जिन पहलवानों ने आरोप लगाया, मोदी जी का ये सहयोगी मंच से मजे लेते हुए पूछता था कि कब किया, कैसे किया, कहां कहां किया। और अब जब पुलिस ने अपनी चार्जशीट में बता दिया है कि कब किया, कहां किया और कैसे कैसे किया, अब जब पुलिस ने यह बता दिया है कि Brij Bhushan शरण सिंह के खिलाफ महिला पहलवानों ने जो बात कही है, जो आरोप लगाए हैं, वो आधारहीन नहीं है। Brij Bhushan के खिलाफ यौन शोषण का मामला बनता है और Brij Bhushan के खिलाफ मुकदमा चलाया जा सकता है, तो Brij Bhushan शरण सिंह mahila patrakar के साथ खुलेआम बदसलूकी पर उतर आए हैं। ये आदमी एक mahila patrakar को ऐसे डांट रहा है जैसे किसी जानवर को फटकार रहा हो। इसी व्यवहार से आप समझ सकते हैं कि इसके मन में औरतों के लिए क्या इज्जत होगी, महिला खिलाड़ियों के लिए आखिर क्या सम्मान होगा। जो खुलेआम एक mahila patrakar के साथ ऐसा व्यवहार कर रहा है, वो प्रैक्टिस में, खेल के मैदान में, सिलेक्शन में, संघर्ष में महिला खिलाड़ियों के साथ क्या व्यवहार करता होगा। मोदी जी को चाहिए कि वो तुरंत तत्काल एक रिपोर्टर के साथ बदतमीजी करने वाले अपने सांसद को पार्टी से बेदखल कर दें। लेकिन देश जानता है कि उनका बेटी बचाओ का नारा कितना खोखला है। बीजेपी की किसी मंत्री से कोई उम्मीद तो है नहीं कि वो कुछ भी बोलेंगी। दोस्तों, दिल्ली पुलिस ने Brij Bhushan शरण सिंह के ऊपर आरोपों की जो चार्जशीट कोर्ट में दाखिल की है, उसमें पुलिस की तरफ से यह कहा गया है कि Brij Bhushan शरण सिंह पर यौन उत्पीड़न, छेड़छाड़ और पीछा करने के अपराधों के लिए मुकदमा चलाया जा सकता है। जो आरोप महिला पहलवानों ने लगाए हैं वो गलत नहीं है। इसके लिए Brij Bhushan शरण सिंह को दंडित किया जा सकता है। छह पहलवानों की दायर शिकायतों की जांच के बाद अदालत के सामने जो चार्जशीट यानी आरोप पत्र दायर किया गया, उसमें Brij Bhushan शरण सिंह पर धारा 506 यानी आपराधिक धमकी, तीन यानी एक महिला की विनम्रता को अपमानित करना, तीन सौ चौवन ए यानी यौन उत्पीड़न और तीन सौ चौवन डी यानी पीछा करना है। और पुलिस ने अपनी चार्जशीट में इसकी पुष्टि भी की है। छह में से दो में Brij Bhushan शरण सिंह पर धारा तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन ए और तीन सौ चौवन डी के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है, जबकि चार मामले तीन सौ चौवन और तीन सौ चौवन ए के तहत हैं। इनमें पांच साल तक की जेल की सजा हो सकती है। तेरह जून को दाखिल की गई चार्जशीट में अदालत से Brij Bhushan शरण सिंह और गवाहों को तलब करने का अवरोध किया गया है। आरोप पत्र में कहा गया है कि आरोपियों को मुकदमे का सामना करने के लिए बुलाया जा सकता है। बस तभी से Brij Bhushan शरण सिंह का ये हाल हो गया है। अगर पॉलिटिकल एंगल से देखें तो Brij Bhushan शरण सिंह ये कहते थे कि मोदी और शाह कह दें तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। उन Brij Bhushan की नाक में नकेल डाल दी गई है। अब गोंडा के आसपास की राजनीतिक विरासत कैसे Brij Bhushan के हाथ से निकल करके बीजेपी के पास जाती है, आप ये देखते रहिएगा। अभी के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।